आपको बताते हैं कि नवीनतम तकनीक से गुलाब की अच्छी पैदावार कैसे ली जा सकती है।
गुलाब के लिए ना तो अधिक ठंडक और ना अधिक गर्म।
हम्म हम्म। जी। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपके साथ संध्या अनमोल और आप देख रहे हैं बातें खेती की। दोस्तों, फूलों की बढ़ती मांग और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में बड़ी फूल मंडी उपलब्ध होने से इनकी बिक्री में कभी कोई समस्या नहीं आती, इसलिए गुलाब की खेती करके किसान भी अच्छा लाभ कमा सकते हैं। जैसे फलों का राजा आम है, वैसे ही किसी कवि ने कहा है कि गुलाब फूलों का राजा, लिली फूल की रानी, चंपा है फूलों की देवी, रूप सुगंध सुहानी। गुलाब का रंग व सुगंध सबके मन को मोह लेती है। गुलाब के फूलों से गुलकंद, गुलाब जल, तेल, इत्र, जैम, जेली, पेय पदार्थ बनाए जाते हैं। साथ ही साथ फूलों की हमेशा डिमांड भी बनी रहती है। फूलों की डंडी व गुलदस्ते बड़े पसंद किए जाते हैं। तो आइए आपको बताते हैं कि नवीनतम तकनीक से गुलाब की अच्छी पैदावार कैसे ली जा सकती है और इससे जुड़ी जानकारी देने के लिए हमारे साथ डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी। डॉक्टर शुक्ला जी, हमारे कार्यक्रम बातें खेती के में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी, वैसे तो गुलाब के फूल को बहुत ही पवित्र या फिर हम यूँ कहें कि सभी फूलों को बहुत ही पवित्र स्थान पर रखा जाता है। फूलों को हम मंदिर भगवान पूजा के लिए भी यूज़ करते हैं और साथ ही साथ इसका जो उपयोग है वो शादी विवाह में भी किया जाता है। फूल एक ऐसी कैश क्रॉप है जो इसकी डिमांड हमेशा बनी रहती है। आज हम इसी पर चर्चा करना चाहते हैं और आपसे जानना चाहते हैं कि अगर किसान गुलाब की खेती करना चाहे तो किस प्रकार से कर सकता है, जलवायु कैसी होनी चाहिए गुलाब की खेती करने के लिए और भूमि कैसी होनी चाहिए।
जब गुलाब की खेती की बात आती है तो ये बड़ा स्वाभाविक है कि जब बहुत ठंडक पड़ती है तो गुलाब का फूल छोटा हो जाता है, कम आना शुरू हो जाता है।
जी। जी। जी।
और जब बहुत अधिक गर्मी पड़ने लगती है तब भी गुलाब का फूल जो है कम आना शुरू हो जाते हैं।
जी।
तो गुलाब के लिए ना तो अधिक ठंडक और ना अधिक गर्म।
हम्म हम्म। जी।
अगर हम तापक्रम को लेकर के एक बात करते हैं तो दिन में 25 डिग्री सेंटीग्रेड से 30 डिग्री सेंटीग्रेड का तापक्रम, हाँ, और रात में 15 से 20 डिग्री, अधिक से अधिक 20 डिग्री तापक्रम होना चाहिए।
हम्म हम्म। होना चाहिए। जी। जी।
तो ऐसा जो तापक्रम होगा वो गुलाब की खेती के लिए बहुत ही लाभदायक होगा।
जी। जी।
अब बात आती है भूमि की, तो दोमट भूमि होनी चाहिए।
जी। हाँ, हाँ।
और इसके साथ साथ ये परम आवश्यक है कि कार्बन युक्त, कार्बनिक पदार्थ उसमें इतना ज़्यादा होना चाहिए कि गुलाब को अच्छी तरीके से खाद के रूप में वो सड़ करके मिलता रहे।
जी। हम्म, हम्म। जी।
तो लेकिन इसके साथ साथ ये भी आवश्यक है कि गुलाब अम्लीय भूमि जिसका पीएच पाँच दशमलव तीन से छः दशमलव पाँच होता है, उस भूमि में गुलाब बहुत ही अच्छा परिणाम देता है।
हम्म, हम्म। जी। पैदा होता है। जी। जी। अब यहाँ पर बात अगर हम प्रजातियों की करें तो क्या गुलाब की खेती करने के लिए भी अनेक प्रजातियाँ होती हैं और किसान उनका चयन कर सकता है?
हाँ देखिए, गुलाब में बहुत अच्छा प्रश्न आपने किया है।
जी।
गुलाब में प्रजातियां ही बहुत ज़्यादा हैं और सब अलग-अलग टेस्ट की हैं।
जी। हम्म, हम्म।
कहीं पर हम तेल निकालना चाहते हैं तो कहीं पर हमारा जो है ज़्यादा से ज़्यादा फूल हमको मिलने चाहिए शादी ब्याह के लिए, तो इस तरीके से इसकी अलग-अलग हैं।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो एक तो हम सबसे पहले हमारी प्रजाति है संकर, संकर गुलाब आते हैं, जिसमें हमारा Christmas glory, mister Lincoln,
बिल्कुल। जी। हम्म, हम्म। hmm, hmm. ji.
John F Kennedy और राधा कृष्णन, ये वैरायटी संकर हाइब्रिड वैरायटीज हैं।
hmm, hmm. जी। जी।
उसके बाद आती है पॉलीएंथ्रा, इसमें अंजनी, रसिम और नर्तकी, ये तीन प्रजातियां हैं।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
उसके बाद आता है फ्लोरीबंडा।
जी।
फ्लोरीबंडा में बंजारन, दिल्ली प्रिंसेस, चंद्रमा और सदाबहार, ये जातियां हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। प्रजातियां हैं, जी।
उसके बाद देखिए पूसा, जो हमारी भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली जो पूसा है, इसने गुलाब पर बहुत काम किया है।
हाँ, हाँ। जी।
और यहाँ तक कि जो हम लोग प्रदर्शनी लगा लगाई जाती है और प्रदर्शनी में लगाने के लिए भी जो है गुलाब ले जाते हैं और अपना इनाम जीतते हैं, उसके लिए भी पूसा इंस्टीट्यूट ने वैरायटीज निकाली हैं और गमले में लगा, लगाने के लिए अलग निकाली हैं और खेती के लिए अलग निकाली हैं।
हाँ, हाँ। जी। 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 जी।
तो देखिए पूसा अरुण, ये एक वैरायटी है, दूसरी है पूसा शताब्दी और तीसरी है पूसा अजय।
हम्म, हम्म। जी। जी।
ये तीनों वैरायटीज इतनी ज़्यादा हैं, देखने में सुंदर हैं कि ये जहाँ प्रदर्शनी लगती है वहाँ कंपटीशन में इसको लोग ले जाते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
उसके बाद आती है पूसा कोमल।
जी।
ये पूसा कोमल है, इसका नाम ही चूंकि कोमल है, ये बहुत निजाकती होती है और गमलों में लगा करके इसकी बड़ी देखभाल की जाती है और बड़ी सुंदर लगती है देखने में।
जी। जी। जी।
उसके बाद है पूसा मोहित, ये भी गुलाब रंग की अच्छी वैरायटी है और इसमें बीमारियां भी बहुत कम लगती हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
उसके बाद एक बड़ा है दमिश्क।
हम्म, हम्म।
दमिश्क में की जो वैरायटियां हैं वो सब तेल निकालने के लिए विशेषकर इस्तेमाल की जाती हैं, जिसमें ज्वाला जो है वो मैदानी क्षेत्र के लिए बहुत अच्छी है और हिमरोज ये पहाड़ी क्षेत्र के लिए बहुत अच्छी है।
बिल्कुल। हम्म। जी। बिल्कुल।
तो इस तरीके से हमको चुनाव करना चाहिए कि हमें क्या करना है। अगर पहाड़ी क्षेत्र में करना है और तेल निकालना है तो हिमरोज, और अगर हमको मैदानी क्षेत्र में निकालना है तो हमको जो है ज्वाला इस्तेमाल करनी चाहिए।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल, यानी कि जिस प्रकार से डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी दर्शा रहे हैं कि किस तरह से गुलाब की खेती करने से पहले किन बातों का ध्यान रखें, बहुत ज़रूरी है आप सभी किसान भाइयों के लिए कि आप जो खेती गुलाब की करना चाहते हैं वो किस क्षेत्र में कर रहे हैं, मैदानी क्षेत्र में कर रहे हैं या पहाड़ी क्षेत्र में कर रहे हैं, क्योंकि क्षेत्र के हिसाब से ही आप प्रजातियों का चयन कर सकते हैं। गुलाब की खेती से जुड़ी हम ऐसी और बहुत सारी बातें आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन अभी रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
पौध जो है इसकी बहुत ही कायदे से और बहुत ही ध्यान से पौध तैयार की जानी चाहिए।
हम्म, हम्म। जी।
और उसमें होता क्या है कि पहले हम जंगली गुलाब जो लेते हैं, इसकी टहनियाँ काट करके और पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी पर जो हमने हाँ जो हमने खेत तैयार किया है उसमें थोड़ा सा भाग लेकर के नर्सरी के रूप में।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, इसको लगाएंगे। हाँ, हाँ। जी। ब्रेक के बाद एक बार आप सभी का फिर से स्वागत है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि परंपरागत खेती से हटकर अन्य तरह की फसलों को उगाने के प्रयोग लोगों की जिंदगी बदल रहे हैं। देश के कई किसान खेतों में खरीफ और रबी की सामान्य फसलों के साथ-साथ फूलों की खेती से भी अच्छा लाभ कमा रहे हैं। इस तरह से कृषि कार्य में नए प्रयोग काफ़ी लोगों की जिंदगी और सोच को बदल रहे हैं। तो देर किस बात की, आप भी गुलाब की खेती को अपनाकर अच्छी आमदनी कमा सकते हैं। तो आइए डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी से जानते हैं कि किस प्रकार से फूलों की खेती करके ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाया जा सकता है। डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी, जिस प्रकार से किसान भाई परंपरागत खेती के अलावा इस तरह की क्रॉप्स के बारे में भी सोच रहे हैं जो कैश क्रॉप के रूप में है, एक तरफ उन्होंने बोई, दूसरी तरफ उन्होंने काटी और तीसरी तरफ उन्होंने मार्केट में बेचकर ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमा लिया। अब यहाँ पर बात आती है कि पौध किस तरह से तैयार किया जाए। किसान भाइयों को पौध तैयार करने से पहले किन बातों का ध्यान रखना चाहिए?
पौध जो है इसकी बहुत ही कायदे से और बहुत ही ध्यान से पौध तैयार की जानी चाहिए।
हम्म, हम्म। जी।
और उसमें होता क्या है कि पहले हम जंगली गुलाब जो लेते हैं, इसकी टहनियाँ काट करके और पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी पर जो हमने हाँ जो हमने खेत तैयार किया है उसमें थोड़ा सा भाग लेकर के नर्सरी के रूप में इन टहनियों को पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी पर हम जुलाई में लगा देते हैं।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, इसको लगाएंगे। हाँ, हाँ। जी। जी। जी।
अब जुलाई में लगाने के बाद जब इसमें से पत्तियां निकलने लगती हैं तो इसके कांटों, जो इसमें कांटे होते हैं, उन कांटों को साफ कर देते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
अब कांटों को साफ करने के बाद इसमें वही सिंचाई करते रहते हैं और सिंचाई करके पर्याप्त अगर घास हो गई या कुछ हो गई तो वो भी निकालते रहते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
जनवरी में जिस गुलाब को हमें लगाना है उसकी टहनी से लेकर के हम
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
टी बडिंग करते हैं तो टी बडिंग करने के बाद जब हम जनवरी में टी बडिंग कर देते हैं और टी बडिंग करते समय क्या करते हैं कि जो बड निकालते हैं उस टहनी में से बड निकालते हैं, उस बड को इस तरीके से जो हमने जंगली गुलाब की जो पेड़ तैयार किया है क्लोन के रूप में, उसमें हमने उसको टी बडिंग के रूप में लगाया और लगाने के बाद उसमें जो है हम उसको प्लास्टिक से खूब तगड़ा करके लपेट देते हैं, जिससे वो हिले नहीं।
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। जी। जी।
और मांस घास का इस्तेमाल हम करते हैं और बराबर इसमें थोड़ा ऊपर से पानी से भिगोते रहते हैं।
हम्म, हम्म। जी। जी।
उसके बाद जो है ये हमारा पौधा तैयार हो जाता है।
जी।
अब जब ये हमारा पौधा तैयार हो जाता है तो अगले उसमें जो है जुलाई में जा कर के ये हमारे लगाने के लिए पौध तैयार हो गई।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, अब पौध तो तैयार हो गया है, अब पौधरोपण की अगर बात करें तो क्या प्रक्रिया होती है, किस प्रक्रिया के साथ किसानों को पौधरोपण करना चाहिए?
अब देखिए, जो हमने खेत तैयार करके डाल दिया था, उस खेत में हमें क्यारियां बनानी पड़ती हैं गुलाब के लिए, क्योंकि गुलाब को जब फूल आएगा तो हमें काटने में भी है, क्योंकि इसमें कांटे होते हैं, इसमें हमें उलझने का भी डर रहता है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म। जी।
तो हम जो क्यारियां बनाते हैं वो पाँच मीटर बाई दो मीटर की बनाते हैं, यानी लंबाई उसकी पाँच मीटर और चौड़ाई उसकी दो मीटर।
जी। जी।
अब ये करते क्या है कि मई के दिनों में पहले ही हमने जो खेत तैयार, जिस खेत में हमें लगाना है उसमें हम क्या करेंगे कि मई के दिनों में पहले ही हम इसमें पाँच बाई दो की क्यारियाँ का लगा करके और हर क्यारी के बीच में आधा मीटर का हम स्पेस भी छोड़ेंगे।
हम्म, हम्म। जी। जी।
अब उनको हम खोद देते हैं और कितना खोदेंगे, तीन फीट हम गहरा खोद करके और थोड़ी मिट्टी उसकी निकाल लेंगे।
जी। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। जी।
और फिर हम क्या करेंगे कि एक फीट हरी जो पत्तियां कहीं सूखी हुई मिल जाएं, जो पत्तियां गिर के हरी पत्तियां सूख जाती हैं, पेड़ों की पत्तियां, वो एक फीट जो है हम उनको नीचे गड्ढे में भरेंगे और भरने के बाद उस पर हम मिट्टी डाल देते हैं।
हाँ, हाँ। जी। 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 डाल देंगे। जी।
अब हमने मिट्टी डाल दी और मिट्टी डालने के बाद फिर हम क्या करते हैं कि जब हम रोपाई करने के लिए, जब हम रोपाई करने के लिए खेत को तैयार करने का किया है तो उसमें हम एक महीने पहले गोबर की खाद इसमें डालते हैं।
हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म, हम्म। जी। डाल दें। जी।
अब इसमें हमने गोबर की खाद डाल दी और गोबर खाद डालने के बाद फिर अच्छी तरीके से मिट्टी से भर दिया।
हम्म, हम्म। जी।
एक बात का ध्यान रखना जरूरी है कि अगर इस बात की संभावनाएं हैं कि इस फला मिट्टी में, फला क्षेत्र में जो है दीमक की समस्या है, तो लिंडेन हमारा जो है 25 किलो प्रति हेक्टर की दर से उस ज़मीन में पहले से ही डाल देना आवश्यक है ताकि दीमक ना लगे।
हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। ना लगे, बिल्कुल।
अगर दीमक लगेगा तो गुलाब की जड़ें खा लेगा और गुलाब हमारे सूख जाएंगे।
हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अब हम करते क्या हैं कि हम लाइन से लाइन की दूरी और पौधे से पौधे की दूरी उन क्यारियों में एडजस्ट करते हैं।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल मेंटेन करते हैं।
तो करते क्या है कि हम साठ बाई तीस का हिसाब से हम लगाते हैं और उसमें रोपाई कर देते हैं।
जी। हम्म हम्म। जी। जी।
दूसरी तरीका यह है कि हम पौधे से पौधे की दूरी और लाइन से लाइन की दूरी दोनों ही तीन सेंटीमीटर रखते हैं, तीस सेंटीमीटर।
बिल्कुल।
लेकिन उसके बाद जब हम दोबारा दूसरी लाइन लगाते हैं तो साठ सेंटीमीटर लगाते हैं। क्यों? कि हमको निकलने का रास्ता फूल तोड़ने के लिए और ये सब जो है स्पेस चाहिए।
स्पेस चाहिए होती है।
तो दो लाइनें हमने लगा दी तीस तीस सेंटीमीटर में, फिर हमने साठ सेंटीमीटर, फिर दो लाइनें तीस सेंटीमीटर पर, इस तरीके से लगा करके हम खेत में रोपाई कर देते हैं।
बिल्कुल। जी। जी।
और रोपाई करने के बाद तुरंत ही सिंचाई करना भी आवश्यक है।
जी। उचित होता है ताकि पौधे को नमी मिल सके।
अच्छा हाँ, एक बात का विशेष और ध्यान रखना है कि जब हम नर्सरी से पौधा निकाल रहे हैं तो उस समय हम करते क्या कि अगर हमारी नर्सरी दूर है तो हम या तो उसको प्लास्टिक से लपेट कर देते हैं ताकि मिट्टी हमारी जड़ें ना खुलने पाएँ, और या फिर हम कोई घास ले लेते हैं, पुआल ले लेते हैं, उससे हम बांध देते हैं और ला करके हम जहाँ पर रोपाई करते हैं वहाँ पर उस प्लास्टिक को हटा दें और या जो घास उसमें हमने जो घास से बांध रखा है उसको धीरे से सहारे से निकाल दें और इस बात का ध्यान रखें कि मिट्टी फैलने ना पावे।
जी। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हम्म हम्म। जी। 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 हम्म हम्म। जी। जी डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी, जब यहाँ पर पौधरोपण की बात हो चुकी है तो ये भी जानना किसानों को ज़रूरी है कि पोषण प्रबंधन किस प्रकार से किया जाए। हम पोषण प्रबंधन से भी जुड़ी आपसे जानकारियाँ लेंगे, लेकिन अभी रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। किस प्रकार से यहाँ पर कटाई और छटाई किसान भाइयों को करनी चाहिए?
देखिए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। कटाई छटाई गुलाब के लिए बहुत ही परम आवश्यक है।
बिल्कुल।
यदि आप अच्छी उपज लेना चाहते हैं, बड़ा फूल लेना चाहते हैं, तो उस कटाई छटाई इसकी बहुत परम आवश्यक है।
तो आपको समय-समय से कटाई छटाई जी करनी पड़ेगी।
और कटाई छटाई कैसे करना चाहिए इस बात का विशेष रूप से मैं बता रहा हूँ कि अक्टूबर के महीने में।
हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म। ब्रेक के बाद एक बार आप सभी का फिर से स्वागत है। तो चलिए आगे बढ़ते हुए आपको बताते हैं कि Gulab Ki Kheti बहुत पहले से ही पूरी दुनिया में की जाती है। इसकी खेती पूरे भारतवर्ष में व्यावसायिक रूप से की जाती है। गुलाब के फूल की डाली सहित कट फ्लावर तथा पंखुड़ी फ्लावर दोनों ही तरह के बाजार में व्यापारिक रूप से पाई जाती है। गुलाब की खेती देश व विदेश निर्यात करने के लिए दोनों ही रूप में बहुत ही महत्वपूर्ण है। गुलाब को कट फ्लावर, गुलाब जल, गुलाब तेल, गुलकंद आदि के लिए भी उगाया जाता है। गुलाब की खेती मुख्यतः सभी राज्यों में की जाती है। तो आइए डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी से जानते हैं कि आप लोग किस प्रकार से गुलाब की खेती करके ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमा सकते हैं। डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी, अब यहाँ पर पौधरोपण की बात हमने कर ली ब्रेक पे जाने से पहले, लेकिन अब बात आती है कि यहाँ पर पौध प्रबंधन किस प्रकार से किया जाए। क्या किसानों को इस बात पर भी सावधानी बरतनी चाहिए कि किस प्रकार से वो पौध प्रबंधन करें?
देखिए, जहाँ तक पौध प्रबंधन की बात मैंने अभी जो रोपाई से पहले नर्सरी की बात की थी, तो जो पौध प्रबंधन है उसमें हमको सबसे पहले ये देखना है कि जो हमने जंगली गुलाब की जो कलमें पंद्रह सेंटीमीटर पर लगा करके खेत तैयार किया था और जब उसमें से जो है किल्ले निकलने लगे थे, उसके बाद हमने जिस जिस गुलाब का हम नर्सरी तैयार करना चाहते हैं उसकी हमने टी वेडिंग ली थी और टी वेडिंग लगा करके हमने उसको प्लास्टिक से बांध करके किया था।
जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
अब ध्यान रखने वाली बात जो है, जो मुख्य बात यह है कि इसमें किसी प्रकार का कोई बीमारी या रोग नहीं लगना चाहिए।
जी।
अब उसके बाद हम फिर जब हमारा पौध तैयार हो गई तो हम उसको रोपाई के लिए खेत में ले जाते हैं और उसकी रोपाई कर देते हैं।
जी, कर देते हैं। जी, डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी, अगर हम गुलाब की खेती की बात करें और बात करें कटाई और छटाई की, तो किस प्रकार से यहाँ पर कटाई और छटाई किसान भाइयों को करनी चाहिए?
देखिए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। कटाई छटाई गुलाब के लिए बहुत ही परम आवश्यक है।
बिल्कुल।
यदि आप अच्छी उपज लेना चाहते हैं, बड़ा फूल लेना चाहते हैं, तो उस कटाई छटाई इसकी बहुत परम आवश्यक है।
तो आपको समय-समय से कटाई छटाई जी करनी पड़ेगी।
और कटाई छटाई कैसे करना चाहिए, इस बात का विशेष रूप से मैं बता रहा हूँ कि अक्टूबर के महीने में पौधे को 30 सेंटीमीटर ऊपर से जो हमारी जो शाखें हैं, 3 सेंटीमीटर पृथ्वी से छोड़ करके, ज़मीन से छोड़ करके और काट देना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। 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 जी।
काटते समय इस बात का ध्यान रखिए कि जहाँ से हम काट रहे हैं तो जो बड है, जो बाद में उस जिससे हमारी सरवाइव करे, किला सरवाइव करेगा, वो बाहर की तरफ होना चाहिए, भीतर की तरफ नहीं होना चाहिए।
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। बिल्कुल। नहीं होना चाहिए, बिल्कुल।
अच्छा, और काटने के बाद तुरंत इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि बोर्डो मिक्सचर या चौपटिया पेस्ट ये तुरंत कटे हुए भाग पर लगा देना चाहिए, ताकि इसमें कोई फंगस या कोई चीज़ ना पहुंचने पाए और कोई ऐसा ना हो कि पौधा में जैसे ही हमारे किल्ले निकलना शुरू हो और इसमें ऊपर से वहाँ से कटे हुए भाग से बीमारी लगना शुरू हो जाए।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। बिल्कुल। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो चौपटिया गार्ड, चौपटिया पेस्ट या बोर्डो मिक्सचर ये अवश्य का लेप जरूर कर, कर देना चाहिए।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। क्या यहाँ पर अगर हम उर्वरक की बात करें तो उर्वरक कितनी मात्रा में और कब-कब इस्तेमाल करने चाहिए?
अब देखिए, जैसे ही हमने छटाई की है तो छटाई करने के बाद हम क्या करेंगे कि जड़ों के पास से मिट्टी को गहरी गुड़ाई करेंगे और गहरी गुड़ाई करके हम मिट्टी को हटा देंगे जड़ों के पास से, और 10 किलो गोबर की सड़ी हुई खाद प्रति पौधा इसके जड़ों के पास डाल करके ऊपर मिट्टी से हम ढक देंगे और सिंचाई कर देंगे।
हाँ, हाँ। जी। हम्म, हम्म। जी। हाँ, हाँ। जी। जी।
अब उसके बाद क्या है कि जैसे ही उसमें से किल्ले निकलने शुरू हो जाते हैं, जो बड हैं सरवाइव करना शुरू कर जाती हैं, तो उसके बाद तुरंत ही हमको नीम की खली 200 ग्राम और हड्डी का चूरा 100 ग्राम, इतना ये ले लें।
जी। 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 हाँ, हाँ।
और नाइट्रोजन, फास्फेट और पोटास का जो मिश्रण हम बनाएंगे, एक दो एक का मिश्रण बनाएंगे, वो 50 ग्राम हम ले लेंगे।
जी। जी। बिल्कुल।
मतलब हमने यूरिया ले लिया, सिंगल सुपर फास्फेट ले लिया और म्यूरेट ऑफ पोटास ले लिया।
हम्म, हम्म। जी। जी।
तो एक भाग हम यूरिया, दो भाग हमारा सिंगल सुपर फास्फेट और एक भाग म्यूरेट ऑफ पोटास, ये सब बना करके हम 50 ग्राम लेकर के भी पौधे में मिला देंगे और सिंचाई कर देंगे।
जी। जी।
तो इस तरीके से जो हम तैयार करेंगे तो हमको एकदम तेज़ी से जो है उन बड्स जो है सर्वाइव करेंगी और उसमें बाद में जो है गुच्छे में अच्छे फूल आएंगे।
बिल्कुल। अच्छी फसल। जी। बिल्कुल, यानी कि जिस प्रकार से आज हमने आपको बताया है कि गुलाब की खेती करके किस प्रकार से किसान ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमा सकता है और किस प्रकार से गुलाब की खेती कर सकता है। तो गुलाब की खेती करने के बहुत सारे यहाँ पर तरीके बताए हैं, किस प्रकार से अपनी फसल को आप सुरक्षित रख सकते हैं, समय-समय पर किस प्रकार से आप अपनी गुलाब की खेती को पानी दे सकते हैं। ऐसी बहुत सारी जानकारियाँ हमने आप तक पहुँचाई हैं और अगले अंक में हम आपको बताएंगे कि अगर आप किसान भाई गुलाब की खेती करते हैं तो रोग और कीट से किस प्रकार से बचा जाए। तो अगले अंक में हम रोग और कीट के बारे में आपको बहुत सारी जानकारियां देंगे। डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी, हम अपने अगले अंक में अपने दर्शकों को, अपने किसान भाइयों को बताएंगे कि अगर वो गुलाब की खेती करते हैं तो उनमें लगने वाले रोग और कीट कौन-कौन से हैं और उनके बचाव के लिए किसान भाइयों को क्या करना चाहिए। आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे स्टूडियो में आए और हमारे किसान भाइयों तक गुलाब की खेती से जुड़ी जानकारियां पहुंचाई, उसके लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद आपको भी।
तो दोस्तों, आज के इस अंक में बस इतना ही। अगले अंक में हम आपको बताएंगे गुलाब की खेती में लगने वाले रोग और कीट। अब मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
हमारा पता है तीन सौ दो A Poseidon tower off Yari road, Versova, Andheri west, Mumbai चार शून्य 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 छः एक। हमारा ईमेल आईडी है B K K at green T V India dot com. आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। हमारा फ़ोन नंबर है शून्य एक दो शून्य चार नौ आठ शून्य शून्य एक एक। अपने टीवी पर Green TV देखने के लिए अपने केबल ऑपरेटर या डीटीएच ऑपरेटर को तुरंत कॉल करें और हमें लिख भेजें info at green T V India dot com पर। एसएमएस या व्हाट्सएप करें नौ सात छः नौ पाँच सात सात शून्य चार नौ पर।